सो हे viam मैं viam होप करते हैं आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस आज Video में लोग बात करने वाले हैं कि LLB का जो तीन साल कोर्स होता है उसमें कितने सेमेस्टर्स होते हैं, कितने सारे कोर्स होते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कौन कौन सी आपको बुकें लगने वाली, ये सब पूरा मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। यानी जो है पूरा कंप्लीट तीन साल LLB वाले कोर्स का पूरा डिटेल में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको मैं सब चीज आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की Video को शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सो गाइस, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं LLB में जो है कि कितने सारे सेमेस्टर्स होते हैं, ठीक है। तो ये देखिए मैं आपको बता दूं, तीन साल का कोर्स होता है ये LLB, और इसमें जो है छह सेमेस्टर टोटल होते हैं। छह महीने का एक सेमेस्टर होता है, यानी कि तीन साल में आपके छह सेमेस्टर पढ़ाए जाते हैं, ठीक है। और इन छह सेमेस्टर में आपको पर सेमेस्टर डिवाइड की जाती है, यानी कि पहले सेमेस्टर में आपको क्या पढ़ा जाएगा, सेकंड सेमेस्टर में आप क्या पढ़ोगे, थर्ड सेमेस्टर में आप क्या पढ़ोगे, फोर्थ सेमेस्टर में क्या पढ़ोगे, ऐसे ही फाइव और सिक्स सेमेस्टर में आप क्या पढ़ोगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू से बात करते हैं तो फर्स्ट सेमेस्टर से, ठीक है। तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपके जो छह पेपर्स होते हैं, ठीक है, ये जो है बार काउंसिल ऑफ इंडिया से रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है। आप किसी भी कॉलेज से हो, आपको जो है सबका सेम होता है, ठीक है, ये क्योंकि ये bar council of India registered करता है ये। तो पहले सेमेस्टर की हम लोग बात करते हैं तो इसमें आपके छह पेपर्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो पहला सब्जेक्ट होता है वो है लॉ ऑफ टॉर्ट, ठीक है, लॉ ऑफ टॉर्ट वन। दूसरा आपका जो है फैमिली लॉ वन, जिसमें आपका हिंदू लॉ आ जाता है, ठीक है। तीसरा आपका जो है law of crime, Indian penal code यानी कि आईपीसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। जो चौथा सब्जेक्ट है वो है आपका कॉन्स्टिट्यूशन लॉ, पांचवा आपका इन्वायरमेंट लॉ, छठवां आपका लॉ ऑफ टॉर्ट, ठीक है। पहला आपका जो था लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वन था और लास्ट में जो आपका जो है लॉ ऑफ टॉर्ट, ठीक है। तो डिफरेंस है दोनों में। तो ये कुछ बुकों के नाम है, चाहो तो आप इस बुक को परचेस कर सकते हो, ये कुछ राइटर्स के नेम है, नहीं तो अपने टीचर से आप सजेशन ले सकते हो, जो भी हो आपको प्रीफर करे आप वो बुक को आप प्रीफर करिएगा। अगर आपको और थोड़ा डिटेल में जानना है सेमेस्टर वाइज तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि सेमेस्टर वन में आपको इन सब चीज़ों के अंदर क्या क्या पढ़ा जाता है, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंट होता है, क्या आपको आगे भविष्य में काम आने वाला, ये सब पूरा आपको डिटेल में बता सकता हूँ, ठीक है। नीचे लेकिन आप कमेंट करोगे तो। तो सेमेस्टर टू की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो सेमेस्टर टू में आपके जो छह पेपर्स इसमें भी होते हैं, ठीक है। तो पेपर वन में आपका जो है लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट सेकंड होता है, यानी कि आपको जो सेमेस्टर वन में लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वन पढ़ा था उसका सेकंड पार्ट आप यहाँ पढ़ते हो लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट टू, ठीक है। इसमें आपको जो है सेक्शंस वाइज डिवाइड होते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन सामने देख सकते हैं। इसी में आपका जो है सेल ऑफ गुड एक्ट 1930 भी आ जाता है, ठीक है। पेपर टू की बात करते हैं तो पेपर टू आपका जो है फैमिली लॉ सेकेंड आ जाता है, जिसमें आपको पढ़ा होगा कि फैमिली लॉ वन था, जिसमें आपको हिंदू लॉ था, लेकिन इसमें आपको मुस्लिम लॉ आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। पेपर थ्री की बात करें तो ह्यूमन राइट लॉ जाती है, ठीक है। पेपर फोर की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ सेकेंड आ जाती है, उसमें आपका जो है कॉन्स्टिट्यूशन लॉ वन था, इसमें आपको कॉन्स्टिट्यूशन लॉ टू आ जाता है, ठीक है। यानी आपको आगे आगे आप धीरे धीरे पढ़ते जाओगे पार्ट वाइज, ठीक है। पेपर फाइव की बात करें तो आपका जो है international law and international organisations होती हैं। पेपर सिक्स की बात करें तो आपको यहाँ पे legal writing including general English होती है, ठीक है। अगर आपको थोड़ा और डिटेल में जानना है सेमेस्टर टू के बारे में तो नीचे कमेंट करना पड़ेगा, ठीक है।
रुको रुको रुको, एक चीज़ आपको बता दें जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप जो लॉ के स्टूडेंट हो, अगर आप LLB करना चाहते हो या फिर LLB कर रहे हो, तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन के तौर पे बता दूं कि देखिए आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना चाहिए, जिसमें बस लॉ के बच्चे हैं, ऑल ओवर इंडिया के बच्चे हैं। वहाँ पे एक ग्रुप बना हुआ है, एक कम्युनिटी पूरी बनी हुई है। अगर इन केस आपको कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रही हो फाइनेंशियल या फिर कोई फिजिकल प्रॉब्लम हो रही हो, तो आप जो वहाँ पे डाउट कंसर्न तो करिए एक बार। आपके जितने भी डाउट्स हैं सारे बच्चे आपको मिल के आपको सोल्यूशन निकालेंगे। इसलिए मैंने टेलीग्राम पे एक ग्रुप बना के रखा है लॉ स्टूडेंट बाय एवियंस नाम का, या फिर आप जो है विधि संकाय एकता, ठीक है, इस नाम का जो है ग्रुप बना हुआ है। इसमें बस जो लॉ के ही बच्चे हैं और कोई भी अनदर कोर्स के बच्चे नहीं है, ठीक है। तो चाहो तो आप ग्रुप को ज्वाइन कर लो, क्योंकि आप भी एक लॉ के बच्चे हो तो आपका भी भला होगा, साथ ही साथ जो है अनेक बच्चों का भी भला होगा, ठीक है। तो आप वहां पे डिस्कस भी कर सकते हो जो भी आपके डाउट्स होंगे, ठीक है। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं हम लोग। अब हम लोग बात करते हैं सेमेस्टर थ्री के बारे में, ठीक है। तो सेमेस्टर थ्री में आपको जो है छह सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसा कि इसमें भी छह सब्जेक्ट थे, उसी तरीके जो आपका सेमेस्टर थ्री में भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें आपका जो पहला जो सब्जेक्ट होता है, यानी कि पहला जो पेपर होता है, वो आपका जो है जूरिस्प्रूडेंस एंड लीगल थ्योरी होती है, ठीक है। पेपर टू की बात करें तो यहाँ पे आपका ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट अठारह सौ बयासी, ठीक है। पेपर थ्री की बात करें तो आपको यहाँ पे जो है स्पेसिफिक कोई कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा, जैसे कि Indian partnership act 1932 and specific relief act उन्नीस यहाँ पे आपको पढ़ा जाएगा। पेपर फोर में बात करें यहाँ पे companies act 2013 and negotiable instrument act अठारह सौ इक्यासी, ठीक है। पेपर फाइव की बात करें तो आपको यहाँ पे लेबर एंड इंडस्ट्रियल लॉ पढ़ा जाता है। साथ ही साथ पेपर सिक्स की बात करें तो यहाँ पे ट्रस्ट एंड इक्विटी पढ़ाई जाती है, ठीक है। अगर आपको थोड़ा और डिटेल में जानना है सेमेस्टर थ्री को, तो मतलब कि आपको इसमें क्या क्या पढ़ाया जाता है, इसके अंदर क्या क्या होता है, सारी चीज़ें मैं आपको बता सकता हूँ। बुक की बात करें तो आपके सामने बुक की लिस्ट है, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। अब सेमेस्टर फोर की बात करते हैं, ठीक है। सेमेस्टर फोर में भी आपको छह पेपर्स होते हैं, ठीक है। इसमें आपका जो पहला पेपर होता है वो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ हो जाता है, ठीक है। पेपर सेकंड की बात करें तो आपका यहाँ पे इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेट्यूज होता है, ठीक है। पेपर थ्री की बात करें तो यहाँ पे आपका राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट दो हज़ार पाँच, ठीक है। पेपर फोर की बात करें तो यहाँ पे क्रिमिनोलॉजी, पेनोलॉजी एंड विक्टिमोलॉजी आपको देखने को मिलता है। पेपर फाइव की बात करें तो यहाँ पे आपका वुमेन एंड क्रिमिनल लॉ जाता है। पेपर सिक्स की बात करें तो लॉ ऑफ टैक्सेशन आ जाता है, ठीक है। अगर आपको सेमेस्टर फोर को थोड़ा और डिटेल में जानना है तो ये आपको नीचे कमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। हम लोग बात करते हैं सेमेस्टर फाइव, तो सेमेस्टर फाइव में भी आपके छह पेपर्स होते हैं, ठीक है। जैसे आपको सारे सेमेस्टर में था तो सेम वही आपका सेमेस्टर फाइव में भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो सेमेस्टर फाइव में आपका जो, जो पहला पेपर आपका होता है वो है आपका code of civil procedure one, ठीक है। पेपर सेकंड की बात करें तो law of evidence one, paper three की बात करेंगे तो code of criminal procedure one, ठीक है। यहाँ पे भी आपका जो है थोड़ा सा आगे बढ़ा के ही पेपर वन को तरह ही पेपर थ्री को भी कर दिया जाता है, ठीक है। पेपर फोर की बात करें तो लैंड लॉ आ जाता है। पेपर फाइव की बात करें तो यहाँ पे आपका जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ आ जाती है, ठीक है। अगर पेपर सिक्स की बात करें तो यहाँ पे आपका जो है प्रोफेशनल एथिक्स आ जाती है, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा और डिटेल में जानना है तो नीचे कमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, जिसको मैं और डिटेल में बता सकता हूँ। सेमेस्टर फाइव में आपको कौन कौन सी बुकें लगेगी वो आपके स्क्रीन सामने आपको देखने को मिल जा रही है, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं आखिरी सेमेस्टर जो कि हमारा सेमेस्टर सिक्स होता है, तो इसको थोड़ा डिटेल में देख लीजिए। सेमेस्टर सिक्स में आपका जो पहला पेपर होता है वहाँ पे आपका जो है code of civil procedure second and Indian limitation act 1963, ठीक है।
ये आपका पहला पेपर होता है। पेपर टू की बात करें तो यहाँ पे आपका लॉ ऑफ एविडेंस सेकंड आ जाता है। पेपर थ्री की बात करें तो यहाँ पे code of criminal procedure second का जो है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 एंड पॉस्को एक्ट 2012, ठीक है। पेपर फोर की बात करें तो यहाँ पे आपका साइबर लॉ आ जाती है। पेपर फाइव की बात करेंगे तो यहाँ पे आपका ड्राफ्टिंग, प्लीडिंग एंड कन्वेंसिंग आ जाता है, ठीक है। तो पेपर, पेपर सिक्स की बात करें तो यहाँ पे alternate dispute and redressal system in India, ठीक है। अब लास्ट पेपर की हम लोग बात करें, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेमेस्टर सिक्स जो कि आपका आखिरी सेमेस्टर होता है, इसमें आपके सात पेपर्स होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर फाइव तक आपके छह पेपर सारे सेमेस्टर में थे, यानी लास्ट सेमेस्टर में आपके सेवन पेपर्स हो जाते हैं। तो सातवां पेपर जो है आपका मूट कोर्ट प्री ट्रायल चलता है आपका यहाँ पे, ठीक है। And participation in trial procedure, जैसे कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग हुआ, केस डायरी हुआ एंड वाइवा वॉइस चलता है यहाँ पे, ठीक है। मतलब यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल चीजें कराई जाती हैं सेवेंथ पेपर में, ठीक है। तो ये कुछ बुकों के नाम है, चाहो तो आप इस बुक को परचेस कर सकते हो, ये कुछ राइटर्स के नेम है, नहीं तो अपने टीचर से आप सजेशन ले सकते हो, जो भी हो आपको प्रीफर करें आप वो बुक को आप प्रीफर करिएगा। तो ये जो है आपको मैंने पूरा ऑफिशियल तरीके से बता दिया। ये जितनी भी चीजें थी सब बार काउंसिल ऑफ इंडिया से रजिस्टर्ड है, पूरा जो है न्यू पैटर्न पे बेस्ड था, जो कि मैंने आपको हर एक चीज को अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अगर इनकेस कोई चीज आपको डाउट लगती है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, वहां पे आपको रिप्लाई दे दूंगा। अगर आपको जो है इन सेमेस्टर को थोड़ा डिटेल में जानना है, मतलब आपको सेमेस्टर में क्या पढ़ा जाता है, कैसे पढ़ना चाहिए उस सेमेस्टर को, ठीक है, आगे क्या इसका भविष्य है, सब कुछ मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन आप नीचे जब कमेंट करोगे तो जैसा आपका रिस्पॉन्स आएगा उसी अकॉर्डिंग मैं काम करूंगा। बाकी अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, इसमें बस लॉ के ही बच्चे हैं और अनदर कोर्स की कोई बच्चा नहीं है, ठीक है। ऑल ओवर इंडिया से बच्चे हैं उसमें प्रेजेंट है, तो आपको ज्वाइन जरूर कर लेना चाहिए। अगर आपको कोई भी डाउट होगा वहाँ पे सारे डाउट को क्लियर किया जाता है, ठीक है। तो चलिए आज Video को बस एंड करते हैं। तो होप करते हैं आप Video को लाइक कर दिए होगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होगे और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए आज Video को बस एंड करते हैं, मिलते हैं आप लोगों किसी और Video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।